स्टूडेंट्स, sandhi प्रकरण इसमें से संस्कृत में और हिंदी में, है ना, दोनों में sandhi प्रकरण जो है लगभग सामान्य है। वर्णयो वर्णानाम वा मेलनम sandhi, दो वर्णों के मेल को ही sandhi कहते हैं। द्वयो वर्णयो बहूनाम वर्णानाम वा संयोगेन यत् रूपांतरम जायते सा sandhi. दो वर्ण या उससे अधिक वर्णों में आपस में जो के संयोग से जो उसमें रूपांतरण, उसमें जो चेंजेज होते हैं वही sandhi है। संधि भेद त्रयम अस्ति, sandhi के तीन भेद हैं। अच sandhi, अच मीन्स स्वर sandhi, और हल sandhi व्यंजन sandhi जिसे कहते हैं, और विसर्ग sandhi। तो बच्चों इसमें अच और हल क्यों कहा जाता है, इसमें बताने के लिए हमें महेश्वर सूत्र में जाना पड़ेगा। और चूँकि महेश्वर सूत्र क्या थोड़ा कठिन है और इसलिए हम चाहते थे कि आप लोगों को अभी महेश्वर सूत्र जो है हायर एजुकेशन जब में आप जाएंगे तो इसमें आपको बताया जाएगा, ठीक है। और या कि फिर अगले कभी अगर समय रहेगा तो आप अगले पीरियड में आप किसी पीरियड में आपको बताएंगे, ठीक है। जब सभी बच्चे एक साथ होंगे तो क्या है, सामने रहेंगे, तब महेश्वर सूत्र से फिर ये जो व्याकरण में इस्तेमाल होता है उसका हम उल्लेख करेंगे, ठीक है। अभी केवल आप समझिए कि अच को स्वर sandhi कहते हैं और हल को व्यंजन sandhi कहते हैं, हम्म? ठीक है। तो बच्चों थोड़ा सा जैसे हिंदी में हमने बताया था अभी आपको दीर्घ sandhi, गुण sandhi, वृद्धि sandhi, यण sandhi, अयादि sandhi। तो बिल्कुल रूल्स पूरे नियम सभी वही हैं, ठीक है। केवल आपको अंतर ये है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया था, आप भी क्या जैसे पहले सबसे पहले आप देखिए जो हिंदी में आपको बताया गया है सिमिलरली सेम वही चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। केवल आपको क्या है, जैसे बताया गया था मत प्लस अनुसार, अब वही बात क्या है मत प्लस अनुसारा हो जाएगा तो मतानुसार हो जाएगा। माने क्या है, अंतिम पद में जो दूसरा पद है उसमें विसर्ग लगा है तो, और पूरे पूरे रूल्स हैं जो आपके हिंदी के थे वही संस्कृत में। जैसे दीर्घ मतलब बड़ा वही है, अकह सवर्ण दीर्घ। अब चूंकि ये सभी जो सूत्र हैं, ये सभी सूत्र क्या है, महेश्वर सूत्र के बाद में इसको फिर से जब तक बिना समझे हुए नहीं समझ में आएंगे, तो पहले जब सभी बच्चे एक साथ होंगे कभी तो मैं आप लोगों को महेश्वर सूत्र बताऊंगा, फिर इन सूत्रों के बारे में बताऊंगा। हम्म?
स्टूडेंट्स, तो आपको जैसे क्या पुस्तक प्लस आलय, पुस्तकालय हिंदी में है, संस्कृत में वही हो जाएगा पुस्तक प्लस आलय, पुस्तकालय। जैसे गिरिधन ईश हिंदी में है तो संस्कृत में हो जाएगा गिरिधन ईशा, गिरीशा। सिमिलर है, उसमें कहीं पर कोई भी अंतर नहीं है। वैदिक काल में जरूर था कि जैसे छोटी री और बड़ी री हुआ करती थी, तो यहाँ पर वैदिक काल की कोई बात ही नहीं है ना। लेकिन पितृ प्लस ऋणम, पितृ ऋणम, माने छोटी री और बड़ी, तो छोटी री भी क्या है, री ऋषि का यहाँ पर बड़ी री में कन्वर्जन हो जाता है। गुण संधि में भी सिमिलरली वही है। आपको जैसे मैं बताया ए ओ और अर, एक चीज़ मैंने उसी समय बताया था कि आ, ठीक है, आ, आ के सामने ई ए ई ई ए हो जाए, और अगर उ उ पड़ा तो फिर ओ हो जाए। यदि आवे री सामने तो अर हो विकार, लरी आए तो अल बने। तो आ के सामने छोटा आ या बड़ा आ के साथ में छोटी या बड़ी आती है तो ए हो जाता है, छोटा हुआ बड़ा हुआ आता है तो ओ हो जाता है, और री ऋषि का आता है तो अर हो जाता है, और लरी आता है तो अल हो जाता है। तो जैसे तव प्लस अलंकार तव अलंकार। एक नई चीज इसमें यह है, वृद्धि संधि में बिल्कुल सेम वही है, केवल आपको क्या है दूसरे पद में विसर्ग बस लगाना है। जैसे सदा प्लस एव हिंदी में था सदैव, हम्म, जैसे महाधन औषधि मैंने आपको बताया था, तो यहाँ पर हिंद ठीक महाौषधि होता, यहाँ पर संस्कृत में महा प्लस औषधि ही इक्वल टू महौषधि हो जाएगा, अंतर केवल इतना है। यण संधि में भी वही है नियम है, केवल आपको इसमें पूर्व रूप संधि मैं आपको बता दूं तो पूर्व रूप संधि में क्या है, जब ए और ओ के बाद में बच्चों, जब ए और ओ के बाद में, ए और ओ के बाद में, इसमें आप देखिए ए और वो, ये पूर्व रूप आप इसे देखिए, पूर्व रूप संधि में क्या है, यहाँ जब ए और ओ के बाद में आपका क्या हो जाता है, अ आ जाता है, तब क्या होता है, वह आ अवग्रह में बदल जाता है। अवग्रह मतलब यश का जो साइन है, ठीक है, बस यही पूर्व रूप संधि है।
इसके अलावा व्यंजन के सभी नियम जो आपने हिंदी में पढ़े हैं वही सेम है, और विसर्ग में जो भी रूल्स आपने को बताए गए हैं वही सभी रूल्स जो हैं आपके सेम हैं। एग्जाम्पल्स आपकी बुक में सभी दिए गए हैं, ठीक है। अगर इसके बाद में आपको कहीं कोई प्रॉब्लम होती है तो आप बताइएगा। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है। तो आप लोग क्या है इतना रखिए ध्यान, बाकी पूरा जैसा हिंदी का पूरा का पूरा रूल्स नियम है वही क्या है संस्कृत के नियम है।